दोस्तों, क्या आप जानते हैं भारत का किस देश के साथ रोटी बेटी का रिश्ता है? इन दोनों देशों के बीच सिर्फ राजनीतिक या कूटनीतिक संबंध नहीं है, बल्कि दोनों देशों की संस्कृति, परंपराओं और सभ्यताओं में भी काफी समानता देखने को मिलती है। दोनों देशों में गाय को काफी पवित्र माना जाता है और दोनों देशों के नागरिक एक दूसरे के देश में बिना वीजा और पासपोर्ट के आ जा सकते हैं। दोस्तों, हम बात कर रहे हैं भारत और इसके पड़ोसी देश नेपाल की। नेपाल और भारत के संबंधों का इतिहास सैकड़ों साल पुराना है। नेपाल के लोग रोजगार के लिए भारत आते हैं, तो वहीं दोनों देशों के युवक युवतियों के बीच विवाह भी एक आम बात है। भारत हमेशा से ही नेपाल को अपना छोटा भाई भी मानता है, लेकिन सवाल ये आता है कि आखिर भारत और नेपाल में से कौन सा देश ज्यादा बेहतर है? रहने, घूमने और खानपान के मामले में कौन सा देश है अव्वल? ये काफी पेचीदा सवाल है, क्योंकि दोस्तों कई मामले में भारत और नेपाल एक जैसे ही नजर आते हैं, लेकिन दोनों देशों के बारे में बारीकी से समझने पर पता चलता है आखिर दोनों देश एक दूसरे से कितने अलग है। आज की इस वीडियो में हम भारत और नेपाल का डिटेल में कंपैरिजन करने वाले हैं, जिसके बाद आप खुद ही समझ जाएंगे कि कौन सा देश है ज्यादा बेहतर और क्यों। लेकिन वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर लीजिए। Population and area. दोस्तों, नेपाल का आधिकारिक नाम Federal Democratic Republic of Public है। साइज एंड पॉपुलेशन के मामले में नेपाल भारत के आगे काफी छोटा नजर आता है। भारत की टोटल पॉपुलेशन 142 करोड़ से ज्यादा हो चुकी है, वहीं नेपाल की कुल आबादी 3 करोड़ के आसपास है। नेपाल में काठमांडू के अलावा बहुत ही कम जगहों पर आपको भीड़ भाड़ देखने को मिलेगी। क्षेत्रफल की बात करें तो भारत दुनिया का 7वां सबसे बड़ा देश है, जिसका कुल क्षेत्रफल 32,87,263 स्क्वायर किलोमीटर है। तो वहीं नेपाल का टोटल एरिया 1,47,181 स्क्वायर किलोमीटर का है। India and Nepal relations. दोस्तों, नेपाल भारत के समधियाने की तरह है। भगवान राम का जन्म भारत में हुआ है तो राजा जनक और माता सीता नेपाल से ताल्लुक रखते थे। महात्मा बुद्ध का जन्म भी नेपाल में ही हुआ था, लेकिन उन्हें ज्ञान की प्राप्ति भारत में हुई थी। आज के समय में न जाने कितने ही नेपाली रोजगार की तलाश में भारत आते हैं। दोनों देशों के बीच बड़ी मात्रा में इंटरनेशनल ट्रेड भी होता है। हालांकि धीरे धीरे चीन नेपाल के साथ अपना व्यापार बढ़ा रहा है और साथ ही भारत और नेपाल के बीच दरार डालने की कोशिश भी ड्रैगन कर रहा है। लेकिन हजारों साल पुराने संबंध अब ऐसी थोड़ी ना टूट सकते हैं। ये बात देखिए चीन को समझनी होगी। नेपाल एक ऐसा देश है जिसका कोई स्वतंत्रता दिवस नहीं है। आज तक कोई भी देश नेपाल को अपना गुलाम नहीं बना पाया। दुनिया की 10 में से 8 सबसे बड़ी चोटी नेपाल में ही तो मौजूद है। आपको जान के हैरानी होगी कि आजादी के बाद नेपाल के राजा त्रिभुवन बीर विक्रम सिंह ने भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू जी को एक ऑफर दिया था और कहा था कि वो नेपाल को भारत का एक प्रांत बना ले, लेकिन नेहरू जी ने इस प्रस्ताव को खारिज कर दिया। नेहरू जी ने कहा कि नेपाल एक स्वतंत्र राष्ट्र है और इसे स्वतंत्र राष्ट्र ही रहना चाहिए। GDP and per capita income. दोस्तों, दो देशों की तुलना जब भी की जाए तो अर्थव्यवस्था के बारे में देखिए बात करना बहुत जरूरी है। आज भारत दुनिया में सबसे तेजी से बढ़ने वाली अर्थव्यवस्थाओं में से एक है।
भारत की टोटल जीडीपी 3.8 ट्रिलियन डॉलर्स है और इस सूची में भारत दुनिया में 5वें नंबर पे आता है। वहीं नेपाल की जीडीपी 37 बिलियन डॉलर्स के आसपास है। नेपाल की गिनती भी डेवलपिंग नेशंस में की जाती है। धीरे धीरे नेपाल प्रगति के पथ पर अग्रसर हो रहा है। नेपाल को इस मामले में भारत और चीन दोनों का भरपूर साथ मिल रहा है। कम आबादी होने के बावजूद नेपाल में पर कैपिटा इनकम भी भारत से कम है। आज भारत में प्रति व्यक्ति सालाना करीब $1600 की कमाई कर रहा है, तो वहीं नेपाल में पर कैपिटा इनकम सिर्फ $1250 है। असल में नेपाल में रोजगार की भारी कमी देखने को मिलती है। नेपाल के युवा भारत सहित दुनिया के कोने कोने में फैले हुए हैं। भारत की अर्थव्यवस्था एग्रीकल्चर सेक्टर, मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर और सर्विस सेक्टर पर निर्भर करती है। वहीं नेपाल की टेक्सटाइल इंडस्ट्री सबसे मजबूत मानी जाती है। इसके अलावा कारपेट, सीमेंट और शुगर का एक्सपोर्ट भी नेपाल करता है। टूरिज्म सेक्टर भी नेपाल की इकोनॉमी का मेजर पार्ट है। कोविड महामारी के दौरान जब नेपाल में आर्थिक संकट आ गया था, लेकिन जैसे तैसे नेपाल ने अपनी सिचुएशन को संभाला और खुद को दिवालिया होने से बचा लिया। Language, religion and education. दोस्तों, भारत में सबसे ज्यादा बोली जाने वाली भाषा हिंदी है, लेकिन इसके अलावा संविधान में 22 अन्य भाषाओं को जगह दी गई है। भारत में हर 20 कोस में लोगों की भाषा में परिवर्तन देखने को मिलता है, इसलिए देश भर में आपको हजारों भाषाओं में बात करते हुए लोग नजर आ जाएंगे। वहीं नेपाल में सबसे ज्यादा नेपाली भाषा का ही इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा उर्दू और भोजपुरी जैसी भाषाएं भी नेपाल के लोग बोल और समझ लेते हैं। एक मजे की बात यह है कि हिंदी और नेपाली दोनों ही भाषाओं का जन्म देवनागरी लिपि से हुआ है। धार्मिक दृष्टिकोण की बात करें तो भारत में 80% हिंदू, 14% मुस्लिम के साथ साथ सिख, बौद्ध, जैन और ईसाई धर्म के लोग भी रहते हैं। भारत एक सेकुलर कंट्री है जहां सभी धर्मों का समान रूप से सम्मान किया जाता है। देश में सभी धर्मों के लोग आपसी प्रेम और भाईचारे के साथ रहते हैं। वहीं नेपाल एक समय पर हिंदू राष्ट्र हुआ करता था, लेकिन 2008 में इस देश ने संविधान में बदलाव कर खुद को सेकुलर कंट्री घोषित कर दिया। आज नेपाल में 81% आबादी हिंदुओं की है, 9% लोग बौद्ध धर्म को मानते हैं। इसके अलावा 4% लोग इस्लाम धर्म, 3% लोग किरात धर्म और 2% लोग क्रिश्चियनिटी को मानते हैं। यानी भारत की तरह नेपाल में भी धार्मिक विविधता देखने को मिलती है। एजुकेशन की बात करें तो भारत का लिटरेसी रेट 80% तक पहुंच गया है और आने वाले दिनों में इस आंकड़े में तेजी से बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। आज भारत के कई शहरों का लिटरेसी रेट 90% से ज्यादा हो गया है। वहीं नेपाल का लिटरेसी रेट फिलहाल 66% के आसपास है। एजुकेशन की फील्ड में नेपाल को अभी काफी काम करने की जरूरत है। आज भी नेपाल के कई गांव ऐसे हैं जहां आसपास कोई स्कूल नहीं है। नेपाल को अगर वास्तव में तरक्की करनी है तो सबसे पहले अपने एजुकेशन सिस्टम को मजबूत बनाना होगा। Defence budget and other factors. दोस्तों, भारत का सालाना डिफेंस बजट 75 बिलियन डॉलर्स है और भारत की गिनती दुनिया के सबसे ताकतवर देशों में की जाती है। वहीं नेपाल का डिफेंस बजट सिर्फ 424 मिलियन डॉलर्स है। वैसे देखा जाए तो नेपाल को आर्मी की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, क्योंकि ऊंचे ऊंचे पहाड़ों को पार करके नेपाल तक आना अपने आप में किसी चुनौती से कम नहीं है। आज के समय में नेपाल ने अपनी एक अलग पहचान बना ली है। नेपाल के लोग का मानना है कि हिमालयन रेंज में आज भी यति रहते हैं। यति एक प्रकार के हिम मानव होते हैं जो इंसानों से बड़े और शक्तिशाली होते हैं। आज पूरी दुनिया में साल 2022 चल रहा है, लेकिन नेपाल में सन 2079 चल रहा है, क्योंकि नेपाल के लोग विक्रम संवत के कैलेंडर को फॉलो करते हैं। नेपाल का टाइम जोन भी माउंट एवरेस्ट से तय किया जाता है। नेपाल दुनिया का इकलौता ऐसा देश है जिसका झंडा ट्रायंगल है। झंडे में बने दो ट्रायंगल यहाँ के ऊंचे पहाड़ों का प्रतीक माने जाते हैं। नेपाल में आज भी 90% शादियां अरेंज मैरिज ही होती है। यहाँ पर लोग लव मैरिज को अच्छा नहीं मानते। नेपाल में गाय को राष्ट्रीय पशु का दर्जा प्राप्त है। नेपाल के लोग को वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने का भी शौक है। दुनिया के सबसे छोटे इंसान का रिकॉर्ड नेपाल के ही व्यक्ति के नाम दर्ज है। चंद्र बहादुर डांगी की लंबाई केवल 54 सेंटीमीटर है, जिसके लिए इनका नाम Guinness Book of World Record में दर्ज किया जा चुका है। फेमस फूड। दोस्तों, भारत के व्यंजनों में भी एक अलग ही स्वाद देखने को मिलता है। हर शहर और राज्य में आपको खाने का अलग अलग जायका मिलेगा। इनमें इडली डोसा, दाल बाटी चूरमा, लिट्टी चोखा, रसगुल्ला, मक्की की रोटी, सरसों का साग, वड़ा पाव, छोले भटूरे जैसी अनेकों डिशेस शामिल है। नेपाल में सबसे लोकप्रिय यहाँ फास्ट फूड है, जो बेहद ही स्वादिष्ट और कमाल का होता है। नेपाल के मोमोज भी भाई वर्ल्ड फेमस हैं। आपको हर गली, चौराहे और मोहल्ले में मोमोज बिकते हुए दिख जाएंगे। इसके अलावा नेपाल के हर घर में रोजाना दाल भात और सब्जी खाई जाती है। नॉनवेज खाने वाले लोगों की भी यहाँ कोई कमी नहीं है। नेपाल एक ऐसा देश है जहाँ शराब का सेवन सबसे कम किया जाता है और इसके लिए नेपाल की तारीफ तो भाई की जानी चाहिए। Famous tourist places. दोस्तों, भारत में घूमने के लिए बहुत सारी जगह मौजूद है, वो भी इतनी कि एक वीडियो में उन सबके बारे में डिस्कस करना पॉसिबल नहीं है। हर राज्य और केंद्र शासित प्रदेश घूमने लायक ढेरों जगह है। कश्मीर को धरती का स्वर्ग कहा जाता है। गोवा भारत का सबसे प्रमुख टूरिस्ट डेस्टिनेशन है। यहाँ की नाइट लाइफ और बीचेस का आनंद लेने हर साल देश विदेश से लाखों सैलानी आते हैं। राजस्थान में आपको भारत की संस्कृति की एक अलग ही झलक देखने को मिलेगी। यहाँ के ऐतिहासिक किले और उनका आर्किटेक्चर आपको दुनिया के अन्य किसी देश में देखने को नहीं मिलेगा। उत्तराखंड और हिमाचल प्रदेश की हसीन वादियां हर किसी को अपनी ओर आकर्षित करती हैं। भारत की राजधानी दिल्ली में कुतुब मीनार और लाल किला जैसी अनेकों जगह आप घूमने के लिए जा सकते हैं। नॉर्थ ईस्ट की हरियाली सैलानियों को मंत्रमुग्ध कर देती है। मेघालय के मौसिनराम और चेरापूंजी वो स्थान है जहां दुनिया में सबसे ज्यादा बारिश होती है। इन सब के अलावा भारत की वाइल्ड लाइफ भी बहुत कमाल की है। Asian tiger, royal Bengal tiger और व्हाइट टाइगर सबसे ज्यादा भारत में ही देखने को मिलते हैं। वाइल्ड लाइफ के लिहाज से नेपाल भी एक अच्छा देश है। यहाँ पर आपको 900 से ज्यादा प्रजातियों के पक्षी देखने को मिल जाएंगे। सैकड़ों तरह की तितलियां भी नेपाल में पाई जाती हैं। जंगली जानवरों में यहाँ आपको हिम तेंदुआ, बर्फानी चीता, Red panda, Bengal tiger, एक सींग वाला गेंडा जैसे कई जानवर देखने को मिल जाएंगे, जिसकी वजह से इसे एशिया का अमेज़न भी कहा जाता है। काठमांडू शहर अपने आप में बड़ा इतिहास समेटे हुए है। ये शहर नेपाल की कैपिटल सिटी है और शहर में 7 यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट शामिल है। अगर आप कुछ दिन शांति के साथ व्यतीत करना चाहते हैं तो पोखरे की झीलों का रुख कर सकते हैं। पशुपतिनाथ मंदिर के बारे में तो आप सभी ने सुना ही होगा। इसे नेपाल की शान माना जाता है। ये भगवान शिव के 8 प्रमुख धामों में से एक माना गया है। सावन के महीने में पशुपतिनाथ मंदिर का अद्भुत नजारा किसी का भी दिल जीतने के लिए काफी है। इनके अलावा नेपाल में एक स्तूप भी बना हुआ है जिसे बुद्ध की आंखें भी कहा जाता है। ये जगह भी बौद्ध श्रद्धालुओं के बीच काफी प्रसिद्ध है। पिछले कुछ समय में भारत से नेपाल घूमने जाने वालों की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिली है। बजट कम है और इंटरनेशनल ट्रिप करना चाहते हैं तो बॉस नेपाल एक परफेक्ट टूरिस्ट डेस्टिनेशन साबित हो सकती है। दोस्तों, भारत और नेपाल की करेंसी में भी अंतर देखने को मिलता है। हालांकि दोनों देशों में चलने वाली करेंसी का नाम रुपया ही है, लेकिन एक भारतीय रुपया करीब 1.60 नेपाली रुपए के बराबर है। यानी नेपाल की करेंसी भारत की मुद्रा के आगे 60% कमजोर नजर आती है। भारतीय करेंसी आसानी से नेपाल में चल भी जाती है। तो दोस्तों, ये थी नेपाल और भारत के बारे में पूरी जानकारी। उम्मीद करते हैं आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अच्छी लगी तो लाइक और शेयर करें और बताएं नेपाल और भारत में से आपको कौन सा देश पसंद आया। कमेंट सेक्शन में लिखना। मिलते हैं अगली वीडियो में। Till then bye bye, take care.